नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी पुराना से पुराना जोड़ों के दर्द की समस्या से परेशान हैं? घुटने में दर्द होता है, काफ़ी परेशानी होती है, चलने फिरने में, उठने बैठने में काफ़ी परेशानी होती है, जहाँ तक कि आलस, कमजोरी, थकान बहुत ज़्यादा हो गए। तो आज मैं आपके लिए इतना अद्भुत और आसान नुस्खा लेकर आई हूँ, इतना चमत्कारी नुस्खा लेकर आई हूँ, जिसे यदि आप सप्ताह में दो से तीन दिन तक आप सेवन करते हैं तो यकीन मानिए आप जोड़ों के दर्द की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। जहाँ तक कि हड्डियों में दर्द, calcium ki Kami को आप दूर कर सकते हैं और आलस, कमजोरी, थकान को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। इतना असरदार और इतना पावरफुल नुस्खा आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसे आपको बनाना बिल्कुल आसान होगा और आप कई रोगों को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। इतना पावरफुल यह नुस्खा।
यदि आपको काफ़ी समय से काफ़ी पुराने हड्डियों का दर्द है, यानी कि calcium ki Kami के कारण हो जाता है, तो उन सभी समस्याओं से इससे आपको काफ़ी जल्दी निजात मिलेगा। हड्डियों को दर्द को जड़ से ख़त्म करता है, इतना पावरफुल है यह। calcium ki Kami को दूर करता है। साथ ही साथ यदि आपको बहुत ज़्यादा आलस होता है और थकान होता है, आपको कोई काम करने की इच्छा नहीं होती है और बहुत ज़्यादा आप थके महसूस करते हैं, तो उस समय भी आपको यह बहुत बहुत ही आराम देगा। और ज़्यादा आपको नहीं लेना है, मात्र दो चम्मच ही लेना है, एक या दो चम्मच के बराबर में, और सप्ते में दो से तीन दिन ले सकते हैं। और अभी तो ठंड के मौसम आ गई है, तो आप चाहे तो इसे डेली ले सकते हैं। काफ़ी असरदार और काफ़ी इफ़ेक्टिव यह नुस्खा है और बहुत ही अच्छा वर्क करता है जोड़ों के दर्द को जड़ से ख़त्म करने में।
और सर्दियों में हम तो काफ़ी आलस हमें आने लगती है और अजीब सा हमारा शरीर लगता है, तो उस समय भी आप इससे सेवन कर सकते हैं ताकि जो शरीर है हमारा वो गर्म रहेगा, ठंडा कम महसूस होगा, ठंडा कम लगेगी और शरीर हीट रहेगा, गर्म रहेगा और आपको ताकत, एनर्जी मिलेगी और आपको यानी कि चुस्ती मिलेगी और काम करने की इच्छा होगी और आलस बिल्कुल भी नहीं होगी। क्योंकि सर्दियों में भी हमें काफ़ी आलस हो जाती है, कोई काम करने की इच्छा नहीं होती है, तो उस समय आपका जब शरीर हीट रहेगा, इससे आप लेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा होगा। तो हमें यहाँ पर लेना है सफ़ेद वाली तिल। जी हाँ दोस्तों, हमें यहाँ पे लेनी है सफ़ेद वाली तिल। सफ़ेद तिल जो होता है गर्म होता है और सर्दियों में तो लेना भी चाहिए क्योंकि शरीर गर्म रहेगा और जोड़ों को दर्द को भी जड़ से ख़त्म करता है, शरीर को गर्म रखता है।
जोड़ों के दर्द को जड़ से ख़त्म करने में तिल बहुत ही बहुत ही पावरफुल होता है। और नारियल दोनों आपको लेना है, तिल और नारियल दोनों बराबर मात्रा में लेना है। जैसे कि आपने 100 ग्राम तिल लिया तो 100 ग्राम के बराबर में नारियल ले, दोनों को अच्छी तरह से एक ग्राइंडिंग जार में आपको इसको महीन करना है, यानी कि एक पाउडर बनाना है, एक अच्छा सा पाउडर बनाना है नारियल और तिल। तिल सफ़ेद होना चाहिए, आपको मार्केट में आसानी से सफ़ेद वाली तिल मिल जाएगी। तो तिल और नारियल दोनों को आपको बराबर मात्रा में लेना है और इसका एक महीन पाउडर बना देना है अच्छी तरीके से।
उसके बाद आप इसे सुबह और शाम ले सकते हैं, दूध के साथ भी ले सकते हैं। गुनगुने दूध में एक चम्मच के बराबर में आपको इसे मिलाना है और आप सुबह शाम ले सकते हैं। चाहे तो आप रात को सोने से पहले भी ले सकते हैं। जोड़ों के दर्द को जड़ से ख़त्म करता है यदि आप इसे रेगुलर पीते हैं तो, क्योंकि अभी सर्दियों का मौसम आ गया है तो रेगुलर पियेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। चाहे तो आप सप्ते में दो या तीन दिन इसका सेवन कर सकते हैं दूध के साथ, या आप दूध नहीं लेना चाहते हैं तो हल्का गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन दूध के साथ आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और आलस, थकान,जोड़ों का दर्द, कमजोरी, हड्डियों के दर्द सभी को आप जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। सिर्फ एक उपाय और कई बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा ताकि इसका फ़ायदा और लोगों को भी मिल सके। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि हमारा जो भी न्यू वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिल सके। नमस्कार।